भारत जोडो यात्रा की थी और उसका लक्ष था कि जो भारत में नफरत फैलाई जा रही है फैल रही है एक धर्म दूसरे धर्म के बीच में एक भाशा दूसरी भाशा के बीच में एक प्रदेश दूसरे प्रदेश के बीच में इसके खिलाफ हम सब को मिलके खड़ा होना चा कि देश को नफरत से हिंसा से फाइदा नहीं होता है ये अगर कोई भी हिंदुस्तानी शांती से आख बंद करके अपने आप से पूछे कि नफरत से हिंसा से मेरा फाइदा होता है या देश का फाइदा होता है उसको अंदर से ही जवाब मिलेगा कि नफरत से हिंसा से किसी को कुछ फाइदा नहीं होता है मगर हमें देखने को मिल रहा है कि आस्ते आस्ते ये जो मुहबत का देश है इसमें आस्ते आस्ते से नफरत फैलती जारी है इसका कारण है अगर आप किसी भी युवा से पूछो कि आप पढ़ाई करने के बाद क्या करना चाहते हो तो सारे के सारे युवा आपको कहेंगे मैं जॉब करना चाहता हूँ मैं रोजगार चाहता हूँ मैं इंजिनियर बनना चाहता हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ मैं लॉयर बनना चाहता हूँ मगर देश की सचाई है कि आज हिंदुस्तान में अगर हमारे रोजगार चाहिए तो उनको रोजगार नहीं मिल सकता है ये और जो देश के युवाओं के सपने है उन सपनों को देश के युवा पूरा नहीं कर पा रहे हैं और इसके कारण उनके दिल में नफरत, क्रोध और गुस्सा पैदा हो रहा है तो भारत जोड़ो यात्रा का सबसे पहला लक्ष था कन्या कुमारी से कश्मीर हम चले और लक्ष था कि हम लाकों युवाओं से, माताओं, बेहनों से, बुज़ुर्गों से बात करें उनके दिल में उसको सुनें और उनका हाथ पकड़ें और उनके गले लगें लोगों ने कहा कि आप कन्या कुमारी से कश्मीर गए मगर बेंगोल का क्या होगा, असाम का क्या होगा, और इसक क्या होगा, नागा लैंड, मनेपूर इनका क्या होगा इसलिए हमने निन्ने लिया कि हम इस्ट से वेस्ट, मनेपूर से महराश्ट्रा, फिर से भारत जोड़ो यात्रा करेंगे और इसलिए आज हम यहाँ आपके सामने खड़े है सिल्व गुड़ी में आपके सामने खड़े है और इतने मौबत से आपने मैंने कहा भी नहीं और आपने मौबत के दुकान खोल दी और फ्री में दिल खोल कर तो इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं काफी टाइम से ऐसी यात्रा हमने बिंगर में नहीं है और मैं चाहता था कि मैं आपके बीच में आकर ऐसे दूर से नहीं स्टेज से नहीं हलो हलो स्टेज से नहीं मगर ऐसे आपके बीच में आके आपकी बात सुनो यात्रा में हम भाशन 15-20 मिनट का करते हैं मगर साथ आठ गंटे हम आपके बीच में आते हैं किसानों से बात करते हैं मजदूरों से युवाओं से बात करते हैं हमने इस यात्रा में निया इशब भी जोड दिया है पिछली यात्रा भारत जोड़ो यात्रा थी इसमें हमने नियाई शब भी जोड़ दिया है क्योंकि हमें लगता है कि हिंदुस्तान में नफरत का कारण हिंसा का कारण अन्याय भी है आपने देखा कि दिल्ली में जो सरकार है पूरा का पूरा कारण वो इन बड़े उद्योग पतियों के लिए करते हैं आपको तो आपने देखा होगा कि एरपोर्ट्स अदानी जी एरपोर्ट्स पोर्ट्स माइन्स इंफ्रस्ट्रक्चर बिजली पावर सब का सब दो-तीन बड़े-बड़े लोगों के हाथ में जा रहा है मगर अगर कोई व्यक्ती है जो बढ़ाई का काम करता है और सोचता है कि एक दिन मैं फ़रनर्चर की कमपनी बनाना चाहता हूँ या अगर कोई है छोटा सा मेकैनिक है कि एक दिन मैं ऐसी गाड़ी बनाना चाहता हूं अपनी कंपनी कोलना चाहता हूं या एक युवा है जो गरीब है वो एंजिनियर बनना चाहता है और कहता है मैं एंजिनियरिंग की कंपनी कोलना चाहता हूं तो उन सब के लिए गरवाजा बंद है यह यह जो कंपनी है यह कौ जापान में मेकैनिक था, मेकैनिक ने काम शुरू किया, आस्ते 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 उसने ये टोयोटा कमपनी बना दी, हिंदुस्तान में कोई भी मेकैनिक ये सपना नहीं देख सकता है, अगर मेकैनिक ये सपना देखेगा, बाकी लोग उसका मजाक उड़ाएंगे, मगर सत्या है न अगर एक बढ़ाई ये सपना देखे तो अरब पती लोग उसका मजाग उड़ाएंगे के गोड़ रहा है मगर हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान का मेकैनिक, हिंदुस्तान का बढ़ाई, हिंदुस्तान का गरीब से गरीब किसान एक सपना देख पाए कि मैं भी कामन कामपरी बनाना चाहता हूँ, मैं भी उनिवर्सिटी खोलना चाहता हूँ, मैं भी कालेज खोलना चाहता हूँ ये तो ऐसा हिंदुस्तान हम चाहते हैं जिसमें जो काम करता है जो काम करता है उसकी इज़त हो आजकल मुझे कहना अच्छा नहीं लगता है मगर जो दलाली करता है उसकी इज़त है जो काम करता है उसकी इज़त नहीं है और अगर हम रोजगार की बात करते हैं तो जिस दिन जो हमारा हाथ से काम करता है चाहिए वो मेकैनिक हो किसान हो बड़ाई हो जिस दिन उसकी इस देश में हिज़त हो जाएगी उस दिन आसानी से इस देश के युवाओं को रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा